यूट्यूब पर ऐसे ऐसे इंजीनियर और साइंटिस्ट बैठे हैं ना कि उनके चमत्कार और आविष्कार देखकर नासा और इसरो के साइंटिस्ट भी हैरान है। और भाई साहब यह लोगों का बहुत अच्छे से काट रहे हैं। अभी कल ही की बात है, मैं एक वीडियो देख रहा था यूट्यूब पर, उसमें जो यूट्यूबर है वह बता रहा था कि उसके पास में कोई दस पंद्रह वाट की एक छोटी मोटर थी और उस मोटर से कैसे चार सौ वाट का लोड चलाया जाए।
भाईजान कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।
इनके हिसाब से यदि आपकी कैपेसिटी बीस किलो वजन उठाने की है या ज़्यादा कोशिश करो तो पच्चीस किलो या तीस केजी वजन उठा सकते हो। इससे ज़्यादा वजन उठाओगे तो भगवान आपको उठा लेंगे। तो इन महामानव के हिसाब से आप वजन उठा लोगे चार सौ केजी, बताओ। फिर मैंने सोचा ये क्रेन क्यों बनाई थी, ये सदी के महानायक कहाँ पे थे इतने दिन। दोस्तों ऐसा भी किया जा सकता है पंद्रह वाट की मोटर से चार सौ वाट का लोड चलाना, पर यह एक राई का पहाड़ बनाने से कम नहीं है। सौ रुपये की मोटर के लिए आपको लगभग पचास हजार रुपये का खर्चा करना होगा और गारंटेड वह थोड़े टाइम बाद में फेल ही होगा। और वह कैसे फेल होगा आप कमेंट करके मुझे बताओगे। आजकल यूट्यूब पर चल रहा है free energy generator और मुझे लग रहा है यूट्यूब के सर्वर को चलाने के लिए यह free की energy इन्हीं से मिल रही है। free energy generator का बेसिकली मतलब होता है आपको इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए आपको हवा, पानी, सोलर रेज, सूर्य से मिलने वाली ऊर्जा, इनमें से किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। यह महाशय हैं पाकिस्तान से, जो एक free energy generator बनाते हैं और मेरे ख्याल से यूट्यूब पे सबसे पहले free energy generator का आइडिया इन्हीं का था। तो अपन इन्हीं के बारे में बात करेंगे। तो इनका जो यह सिस्टम है, इसमें इधर एक मोटर है, इधर एक यह जनरेटर लगा हुआ है और बीच में यह फ्लाईव्हील लगा हुआ है। तो अब इसमें होता क्या है कि पहले मोटर को इलेक्ट्रिसिटी देते हैं बाहर से, तो मोटर घूमना शुरू कर देगी, तो मोटर से जुड़ा हुआ फ्लाईव्हील घूमेगा और फ्लाईव्हील से जुड़ा हुआ जनरेटर घूमेगा। जब मोटर जनरेटर अपनी स्पीड पर घूमने लग जाएंगे तो यह महाशय मोटर की बाहर की सप्लाई बंद करके जो जनरेटर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहा है उससे कनेक्ट कर देते हैं। तो अब मोटर का लोड किस पर आ गया? जनरेटर पर। मतलब जनरेटर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करके मोटर को घुमा रहा है और मोटर जनरेटर को घुमा रही है, और इसी को बोलते हैं free energy generator. और साथ में यह महाशय हमें जनरेटर से कुछ और भी लोड चलाकर दिखाते हैं। अब यह सब देखकर मेरा दोस्त बोला फाइनल ईयर का प्रोजेक्ट मैं तो यही बनाऊंगा, और भाई साहब उसने बना भी लिया। खर्च आया पचास हजार रुपए का, और भैया प्रोजेक्ट हो गया फेल। प्रोफेसर साहब ने सबमिट नहीं किया फेल प्रोजेक्ट को, और अब वह मोटर और जनरेटर को हाफ रेट के अंदर बेचता घूम रहा है और उनको कोई खरीद भी नहीं रहा है। अभी मैं आपको बोलूं भाई साहब दस किलोवाट का जनरेटर है खरीद लो, तो सबसे पहले आप तो यही कहोगे ना कि करूंगा क्या यार इसका। अभी मैं बताता हूं यह लोगों को बेवकूफ बनाते कैसे हैं। जब फ्लाईव्हील घूमता है मोटर के साथ तो यह कुछ energy अपने अंदर स्टोर कर लेता है जिसे पोटेंशियल energy बोलते हैं। और जब मोटर का लोड जनरेटर पर आता है तो यह फ्लाईव्हील अपनी पोटेंशियल energy को काइनेटिक energy की फॉर्म में रिलीज करना शुरू कर देगा। तो थोड़ी देर तक तो यह फ्लाईव्हील कुछ ना कुछ लोड चलवा देगा, क्योंकि यह फ्लाईव्हील अपनी energy रिलीज कर रहा है। अब होगा क्या, दो चार मिनट बाद में यह फ्लाईव्हील अपनी energy धीरे धीरे लूज करता चला जाएगा और दो चार मिनट बाद में फ्लाईव्हील की काइनेटिक energy जीरो हो जाएगी। तो मोटर जनरेटर दोनों बंद, क्योंकि एक तो जनरेटर पर मोटर का लोड है, ऊपर से यह साइड में दो चार इक्विपमेंट और चला रहे हैं, तो फ्लाईव्हील की पूरी energy इन्हीं में चली जाएगी और जीरो हो जाएगी।
और यह दो चार मिनट का टाइम होता है ना जिसमें फ्लाईव्हील अपनी energy रिलीज कर रहा है, इसमें लोगों का कट जाता है। और एक बात मैं आपको बता दूं, इस जनरेटर पर आप मोटर के अलावा और कोई भी लोड नहीं लगाओगे ना तो भी यह दो चार मिनट बाद में बंद हो जाएगी, क्योंकि जनरेटर से मोटर और मोटर से फ्लाईव्हील और फ्लाईव्हील से जनरेटर के बीच में energy लॉस भी होती है। मोटर जनरेटर में कॉपर लॉसेस होते हैं, फ्रिक्शन और विंडेज लॉसेस होते हैं, तो थोड़ी देर बाद में यह energy लॉसेस के रूप में जीरो हो जाएगी। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। मान लो एक किलोवाट का जनरेटर है यह और एक किलोवाट की ही यह मोटर है, तो यह जनरेटर जो एक किलोवाट जनरेट करेगा वह यह मोटर पूरा कंज्यूम कर जाएगी और साथ में बीच में लॉसेस भी होंगे, तो यह थोड़ी देर बाद में वैसे ही दोनों बंद हो जाएंगे। अब आप में से किसी का ज़्यादा तेज दिमाग है तो वह क्या सोचेगा कि मैं एक किलोवाट की मोटर से दो किलोवाट का जनरेटर घुमाऊंगा, तो एक किलोवाट मोटर कंज्यूम कर जाएगी और जो बचा हुआ एक किलोवाट है उससे आप मान लो एक किलोवाट का कोई गीजर चलाते हो, तो जैसे ही जनरेटर पर लोड आएगा पूरा दो किलोवाट का, तो जनरेटर मुश्किल से घूमेगा और मुश्किल से घूमेगा तो मोटर को ज़्यादा पावर लगानी पड़ेगी। यानी यदि दो किलोवाट का जनरेटर पर लोड है तो दो किलोवाट अकेली यह एक किलोवाट की मोटर ही कंज्यूम कर जाएगी इस जनरेटर को घुमाने के लिए, और ऊपर से यह मोटर फुल लोड पर और चलेगी, तो इसमें ज़्यादा लॉसेस होंगे और गीजर का लोड तो आपका एक्स्ट्रा ही रह जाएगा और थोड़ी देर बाद में यह सब बंद हो जाएंगे। इन energy generator वालों के हिसाब से तो कंजर्वेशन ऑफ energy और जो भी energy के प्रिंसिपल है वह सब के सब फेल हो गए। अब पता नहीं वह नासा और इसरो से कैसे बचे हुए हैं। अभी इंडिया की जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है वह है तीन सौ पचहत्तर गीगावाट, जो थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हज़ार बीस के डाटा के according है। अब हमारे घरों में कभी कूलर कभी पंखा एसी लाते ही रहते हैं हम लोग, तो हमारा लोड भी बढ़ता है। तो जब हमारा लोड तीन सौ पचहत्तर गीगावाट के पास पहुंच जाएगा तो बिजली कंपनियां और पावर प्लांट लगाएगी और अपनी कैपेसिटी को बढ़ाएगी। कहने का मतलब यदि तीन सौ पचहत्तर गीगावाट हम जनरेट करते हैं तो हम इससे कम ही कंज्यूम कर पाएंगे। यदि हमारा लोड तीन सौ पचहत्तर गीगावाट से ज़्यादा हो जाएगा तो हमारा सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा। वोल्टेज करंट को कम ज़्यादा किया जा सकता है ज़रूरत के हिसाब से, पर पावर कभी नहीं बदलती, क्योंकि energy को ना ही तो क्रिएट किया जा सकता है और ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। इसको सिर्फ वन फॉर्म से अनदर फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है। असल में कोई free energy generator नहीं होता है। energy generator वाले ऐसे भी है यूट्यूब पर जिसमें से एक परमानेंट मैग्नेट लगी रहती है और परमानेंट मैग्नेट की energy से घुमाते हैं रोटर को और फिर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। तो भैया परमानेंट मैग्नेट की भी एक उम्र होती है, उसके बाद में वह भी अपनी मैग्नेटिज्म की प्रॉपर्टीज को लूज कर देगी। और सबसे बड़ी बात, जब परमानेंट मैग्नेट को बनाया जाता है तो उसके अंदर energy पहले स्टोर की जाती है और वही energy हम वापस निकाल लेते हैं, तो फिर काहे का free energy generator. और एक्चुअल प्रोसेस इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने का बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है, जिसको अपन फिर किसी और वीडियो में बात करेंगे। तो मैं तो आपसे यही कहूँगा कि इन फालतू के झंझट में ना पड़े। आप असल में इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करना चाहते हैं तो आप अपनी डिमांड के अनुसार सोलर पैनल या विंड मिल लगवा सकते हैं। और इन मोटर जनरेटर की वर्किंग के बारे में मैंने इस वीडियो में बात की है, आई बटन पे क्लिक करके आप इस वीडियो को ज़रूर देखना, आपका बहुत नॉलेज बढ़ेगा इससे।
और दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप एक बार चैनल पर ज़रूर जाएं, जहां पर आपको बहुत से नॉलेजेबल वीडियो मिलेंगे। और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.